हेलो गाइस, तो मेरा नाम है Vishal Dixit और आप देख रहे हैं Vishal ji ki khoj। तो फ्रेंड्स, आज का मेरा जो ये वीडियो है ये ख़ास तौर पर उन लोगों को समर्पित है, या ये कहें कि उन लोगों के लिए है जो लोग पूरा दिन व्हाट्सएप और फेसबुक पे समय बिताते हैं और वो दूसरों के वीडियोस देखने में सिर्फ अपना टाइम देते हैं। कभी ये नहीं सोचते कि स्मार्टफोन हमारे पास है, इसमें इंटरनेट पड़ा है या घर में वाईफाई लगा है और हम सिर्फ वीडियो देखे जा रहे हैं, हम खुद क्या कर रहे हैं, हमारी क्रिएटिविटी क्या है। तो इसी बात को ध्यान में रखते हुए ख़ास तौर पे जो घरेलू महिलाएं हैं, गृहिणियां हैं, लेकिन कभी उन्होंने सोचा नहीं होगा कि यूट्यूब और फेसबुक से वो भी घर बैठे-बैठे इनकम कर सकती हैं, अर्निंग जनरेट कर सकती हैं। तो वो कैसे जनरेट करनी है और शॉर्ट वीडियो रील्स कैसे क्रिएट करते हैं, कैसे एडिटिंग करते हैं, कैसे शूट करते हैं, ये पूरी इन्फॉर्मेशन आपको मेरे इस वीडियो में मिलने वाली है। तो वीडियो बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाला है, तो अभी से कर दो लाइक, चैनल पर पहली बार आए हो तो कर दो सब्सक्राइब, साथ में नोटिफिकेशन बेल को ऑल पर सेलेक्ट कर दो, जिससे मेरा हर आने वाला वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंचे। अब फ्रेंड्स, जो मैं आपको अभी शॉर्ट को या रील को शूट करने का और एडिट करने का तरीका बताने वाला हूं, जब वो हमारी रील रेडी हो जाएगी तो वो आपको मेरे इस चैनल पर नहीं मिलेगी, क्योंकि ये टेक चैनल है। उसके लिए आपको मेरे दूसरे चैनल, जिसका लिंक मेरे चैनल के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वीडियो के भी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, और मैं बाकी आई बटन एंड स्क्रीन अगर पॉसिबल होगा तो वो भी लगा दूंगा। और आप मेरे उस चैनल को भी कर लेना भाई सब्सक्राइब, क्योंकि आपको मज़ेदार रील्स और प्लेस विजिटेड, मतलब मेरे, अ, कुछ व्लॉग्स वगैरह आपको मिलते रहेंगे। तो चलिए वीडियो करते हैं स्टार्ट। तो गाइज़, अभी जो आप यहाँ स्क्रीन पर देख रहे हैं, मैं साइड में अपने स्क्रीन लगा देता हूँ जो हमने रील मतलब शूट करी। तो अब इसमें देखिए, अभी एक व्यक्ति के पास, मेरी वाइफ के पास फ़ोन है और मेरा काम है इस पर कुछ बोलना, तो मैंने अपना एक्ट कर दिया। अब उसके बाद ये फ़ोन मेरे हाथ में दे दिया जाएगा। अब देखिए, हमने, अब मैंने फ़ोन अपने हाथ में पकड़ लिया है। अब जो धर्मपत्नी है उन्हें कुछ शब्द बोलने हैं, जो भी डायलॉग्स हमने सोच रखे हैं, तो उन्होंने अपना किरदार निभा दिया। अब उसके बाद मैंने फिर से फ़ोन उनके हाथ में दे दिया। अब किरदार निभाने की बारी है मेरी। तो अब आप जो देख रहे हैं, ये हमने अपना एक्ट कर रहे हैं हम लोग one by one step wise. तो ये सारी चीज़ जैसा कि आप मेरी साइड में स्क्रीन पर देख रहे हैं, तो यही चीज़ हम vn app में एडिट कैसे करेंगे। हर मतलब आप हो सकता है काइन मास्टर में एडिट करते हैं या पावर डायरेक्टर में करते हो, कैपकट में करते हो, लेकिन मैं तो हमेशा vn app को ही यूज़ करता हूँ या फिर वाई टी क्रिएट जो यूट्यूब ने प्रोवाइड किया उसे करता हूँ। तो जैसा आपने ये वीडियो में देखा, अब इसको मैं बताता हूँ इसे एडिट कैसे करना है। तो एडिट करना सीखने के लिए मैं आपको एक्चुअली क्या है, vn app चलती पोर्ट्रेट मोड में, ऐसे मोड में। तो मैं वीडियो अगर ऐसा लगाऊंगा तो आपको शायद उसे देखने समझने में थोड़ी तकलीफ़ हो, छोटा आएगा। तो मैं उसको इसी वीडियो के आगे इस टाइप से ऐड करूंगा। तो आपको क्या करना होगा, जो आपके फ़ोन की स्क्रीन है उसको ऑटो रोटेट मोड उसका ऑफ कर दें, उसके बाद आगे का पार्ट देखें तो आपको समझने में काफ़ी आसानी रहेगी। तो चलिए अभी हम स्टार्ट करते हैं कि vn app में इसको एडिट कैसे करेंगे। तो कहीं जाइएगा नहीं, वीडियो देखिएगा पूरा एंड तक। तो गाइज स्क्रीन रिकॉर्ड अभी मैंने ऑन कर दिया है। अब आप देखिए यहाँ पर मैं सबसे पहले vn app को ओपन कर रहा हूँ। vn app को ओपन करने के बाद जो यहाँ पर ये प्लस का आइकॉन आ रहा है इसे क्लिक करेंगे। इसे क्लिक करने के बाद ये देखिए न्यू प्रोजेक्ट यहाँ लिख कर आ रहा है। ये न्यू प्रोजेक्ट को जैसे ही हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर हमें जो चाहिए, जिस वीडियो को एडिट करना है, जो हमने शॉर्ट बनाया था, वीडियो शूट किया था, उसको हम यहाँ से कैप्चर कर लेते हैं। इस मीडिया को अंदर लेंगे तो अंदर लेने के बाद देखेंगे ये हमारी टाइमलाइन है, जो ये वाला पार्ट है ये हमारी टाइमलाइन है, ये जो मैं आपको मार्क करके दिखा रहा हूँ। तो इस टाइमलाइन को हम क्या करेंगे, इसको दोनों हाथों से ऐसे पकड़ के खींच लेंगे, ऐसे पकड़ेंगे, ऐसे खींच लेंगे। देखिए टाइमलाइन लंबी हो जाएगी, आप देख सकते हैं। जिससे क्या होता है, यहाँ पर जो ये पार्ट होता है ना सबसे लास्ट का, ये ये क्या होता है एक्चुअली यहाँ पर जो है ये इनपुट टाइटल जो ये लिखा आ रहा है ना, ये सब वाटरमार्क जो एंड में आता है वीएन का, तो इसे अपन कर देते हैं डिलीट। इसे डिलीट कर दिया। अब आप देख सकते हैं ये हमारी टाइमलाइन पे जो यहाँ इसका टाइम कितना आ रहा है लिख के, एक मिनट इक्यावन सेकेंड, और शॉर्ट वीडियो कितने का बनता है, एक मिनट से नीचे का पोर्ट्रेट मोड में। तो आज आपको इस वीडियो से बहुत सारी चीज़ें पता चल जाएंगी, पूरी एडिटिंग पता चल जाएगी कि एडिट करते कैसे हैं vn app में। तो भाई इसको सबसे पहले तो पूरा फुल इसको ऐसे खींच लेना जितना मैक्सिमम हो जाए। अब उसके बाद हम वीडियो यहाँ से करते हैं स्टार्ट। तो जैसे हमने यहाँ से वीडियो स्टार्ट किया, तो करने के बाद क्या करना है, देखिए हम अभी जैसे ये देंगे, यहाँ से हमने बोलना स्टार्ट किया, देखिए यहाँ से बोलना किया स्टार्ट, अभी पता चलता है। तो जहाँ से किया स्टार्ट, देखिए यहाँ से हमने थोड़ी सी आवाज़ बढ़ा लेता हूँ क्योंकि मुझे भी सुनाई नहीं दे रहा क्या बोल रहा है ये। देखिए हमने यहाँ से बोलना स्टार्ट किया, तो इससे पहले का पार्ट हमें चाहिए नहीं। तो हम यहाँ क्या करेंगे, ये देखिए नीचे ये एक कैंची का मार्क आ रहा है, तो यहाँ पर हम जैसे ही इसे क्लिक करेंगे तो ये कट गया। कट गया तो ये जो इधर का पार्ट है ना, ये वाला, इसे सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से कर देंगे डिलीट। यहाँ से डिलीट कर देंगे, ये मैंने डिलीट कर दिया। अब यहाँ से हमारा वीडियो होता है स्टार्ट।
अब देखिए हमने अपना पार्ट प्ले कर दिया, जितना हमें बोलना था हमने बोल दिया। इतना बोलने के बाद क्या करना है, अब दूसरे की बारी। अब यहाँ फिर से कट लगाया, देखते जाइए, बार बार मैं मार्क करके बताऊँ मुझे नहीं लग रहा इसकी ज़रूरत है। फिर से यहाँ से कट किया। अब देखिए यहाँ से पार्ट हमारा खत्म हो गया। अब दूसरे का, अब ये देखो फ़ोन पकड़ा दिया दूसरे के, मैं दूसरे को, सामने वाले को हमने पकड़ दिया मतलब। अब ये देखिए ये जो हम बोलते हैं, ये जो आपको दिख रही है ना लंबी लंबी लाइनें, मतलब यहाँ से वॉइस स्टार्ट हुई है, तो यहाँ से जो है इन्होंने बोलना स्टार्ट किया। फ़ोन अभी मतलब मेरे हाथ में है, मैंने ये वीडियो शूट किया, मतलब दूसरे को पकड़ा दिया क्योंकि इनका शूट करना है। अब यहाँ पे लगाया कट, यहाँ कट लगा दिया, जहाँ वॉइस थी उससे थोड़ा सा पहले कट लगाना चाहिए। अब ये देखिए वो वाला पार्ट है जिसमें कैमरा इधर से उधर फ़ोन पकड़ाया है, तो इसे बीच के को कर दिया डिलीट। अब डिलीट कर दिया तो अब आगे देखिए ये आगे वीडियो चलता है, इन्होंने अपना एक्ट किया।
दाल गलाई नहीं, काहे के भजिए बनाते हैं ऐसे बिना प्लानिंग के।
अब देखिए इन्होंने अपने बोलने वाला पार्ट खत्म कर दिया। अब यहाँ फिर से कट लगाया, अब फिर प्ले करेंगे। अब देखिए कैमरा इधर घुमा फ़ोन, अब उनके हाथ में, अब हमें बोलना है। अब देखिए अब यहाँ पर लगा दिया कट। अब ये बीच का जो पार्ट है ये कर दिया डिलीट। देखिए इधर था, फ़ोन पकड़ाने वाला पार्ट हो गया डिलीट, तो ये यहाँ पर आ गया। अब यहाँ से बोलना स्टार्ट किया।
बाहर हम नहीं जाएंगे, पैसा खर्च नहीं करेंगे, ठंडे बहुत ज्यादा है, बनाने तुम्हें यहीं पड़ेंगे, सोच लो।
अब देखो यहाँ बोलने का पार्ट हमने ख़त्म कर दिया, फिर यहाँ कट लगाया। अब यहाँ फ़ोन घूम के आ गया इधर इनकी साइड में।
अरे ऐसी ठंड में,
अब देखो ये इन्होंने बोलना तुरंत स्टार्ट कर दिया।
अरे ऐसी ठंड में,
एक दो मिनट रुक, रुका तो करो, हाथ तो सध जाए।
देखो अब हमने बोला कि एक दो मिनट रुका तो करो, हाथ तो सज जाए, क्योंकि इन्होंने तुरंत बोलना स्टार्ट कर दिया, तो ये दोबारा से टेक लेना पड़ेगा। फ़ोन चल रहा है, video recording चल रही है, उसे हमने पॉज नहीं किया, कट नहीं किया है। अब देखिए यहाँ से ये शायद बोलना स्टार्ट करेंगी।
अरे
देखो यहाँ से बोलना स्टार्ट किया, थोड़ा सा पीछे करना है। अब यहाँ पर फिर कट लगाया। अब ये बीच का जो पार्ट था इधर का अनवांटेड पार्ट, इसको हम यहाँ से कर देंगे डिलीट। यहाँ से इसको डिलीट किया। अब देखिए सुनिए,
अरे इतनी ठंड में हाथ तो चलने दें, कहाँ से भजिए बनाए, बाहर से कुछ मंगवा लो समोसे वगैरह वही खा लेंगे।
अब देखो इन्होंने अपना एक्ट कर लिया। अब हमने फिर यहाँ पे कट लगाया। अब यहाँ पर कट लगाया। अब देखो घूम के ये इधर आ गया मेरे हाथ में। अब यहाँ पर हमने फिर कट लगाया, ये बीच का उड़ा दिया। अब ये बीच का उड़ा दिया। अब यहाँ से
ऐसा है हमारे पास पैसे वैसे समोसे के लिए है नहीं ना, हम समोसे लाएंगे। या तो सवेरे कहती, सवेरे नाश्ते में समझ में आता है कि समोसे ले आए। यार ये कोई बात नहीं है, तुम्हें बनाना है बनाओ, नहीं बनाना है ऐसी
यहाँ हमने कुछ गलत बोल दिया तो इस पार्ट को हमें हटाना पड़ेगा।
नहीं।
अब देखिए यहाँ से हमने बोलना स्टार्ट किया फिर से।
अब हम समोसे तो ला नहीं पाएंगे क्योंकि वहां तक कौन जाएगा इतनी दूर, इतनी मंडी। भजिया बनाने तुम्हें दिक्कत क्या हो रही है यार, ऐसी बात कर रही हो।
तो देखिए ये हमने सुना और यहाँ जो कट लगाया था इससे पहले की जो वार्तालाप है इसको हमने कर दिया डिलीट। अब देखिए सुन के,
भजिए बनाए, बाहर से कुछ मंगवा लो समोसे वगैरह वही खा लेंगे।
यार अब हम समोसे तो ला नहीं पाएंगे,
तो यहाँ से हम इसे करते हैं फिर से कट, क्योंकि यार पूरा आया नहीं। ये देखो हमने यहाँ से कट कर दिया। अब देखिए आगे बढ़ते हैं।
अब हम समोसे तो ला नहीं पाएंगे क्योंकि वहां तक कौन जाएगा इतनी दूर, इतनी मंडी। भजिया बनाने तुम्हें दिक्कत क्या हो रही है यार, ऐसी बात कर रही हो।
अब देखो मैंने अपना एक्ट कर दिया, अब कैमरा मेरे हाथ में आएगा, उधर का एक्ट होगा। अब यहाँ से इन्होंने बोलना स्टार्ट किया, मैंने कट लगा दिया यहाँ। यहाँ से क्यों बोलना स्टार्ट किया, ये देखो ये जो लाइन्स आ रही हैं मैंने पहले भी बताई थी, ये यहाँ से मतलब वॉइस स्टार्ट हुई। ये पीछे का जो कट लगाया इसे डिलीट किया। अब देखिए आगे बढ़ते हैं।
अरे बना तो समझ में नहीं आता, प्याज काटे, सब्जियां काटे, मेरा हाथ भी नहीं चल रहा है, बाहर से ले आना प्लीज,
अब इन्होंने अपना एक्ट कर दिया, बल्कि इन्होंने कहाँ पे कहा,
बाहर से ले आना प्लीज।
ठीक है यहाँ पे हो गया। अब यहाँ पे कैमरा फिर घूमेगा, ये देखिए फ़ोन इनके हाथ में, मेरा एक्ट स्टार्ट।
चलो रहने
तो यहाँ पे कट लगा दिया। अब सुनिए,
चलो रहने दो, फिर मत बनाओ, खुश रहो तुम ऐसे।
तो यहाँ तक हमने जो एक्ट किया यहाँ तक, अब यहाँ पे कट लगा दिया। अब ये पीछे का यहाँ से उड़ा दिया। अब ये सारे आप देख रहे हैं जो भी कट लगे हैं। अब इसमें हमें क्या करना है, अब देखिए जो vn app में है इसमें एक बहुत बढ़िया चीज़ है, यहाँ देना है ट्रांजिशन। तो ट्रांजिशन कैसे देते हैं, ट्रांजिशन के लिए ये जो प्लस दिख रहा है ना, यहाँ पर क्लिक करना है। ये देखिए ट्रांजिशन की ये आ गई पूरी विंडो। आप इसे सरका भी सकते हैं आगे पीछे। इसमें देखिए इफेक्ट देखिए, जैसे ये लगाया तो कैसे होगा, यहाँ से जब वीडियो आगे चलेगी तो ऐसे चलेगी, ऊपर से नीचे खुलेगी।
काहे के भजिए,
अब इसे आपको दूसरा कोई लगाना है, ये लगाना है तो ये लगा दीजिए। तो कैसे होगा देखिए, प्ले करिए, लेफ्ट अंदर से बाहर।
काहे के भजिए
वैसे मुझे जो इस टाइप के में सही लगता है वो ये लगता है, ये ब्लैक या वाइट, और ये मैं अप्लाई टू ऑल कर देता हूँ। अब देखिए सब में एक बार स्क्रीन ब्लैक होगी, यहाँ से स्टार्ट हुआ, ये देखिए ब्लैक हुई, दूसरे की बारी, तो इस टाइप से ये हो जाता है।
काहे के भजिए बनाए, गोभी है नहीं,
अब इसमें तीसरी चीज़ क्या है, मैं आपको जल्दी जल्दी बता रहा हूँ जिससे कि कोई ज़्यादा टाइम नहीं लगे। कुछ टेक्स्ट लिखना है तो टेक्स्ट लिखना है तो क्या करना है भाई, ये देखो ये जो लिखा है ना टी, इसको टच कर दो बस। इसको टच करेंगे तो इसमें मल्टीपल टाइप के बहुत सारे फॉन्ट आ जाएंगे, बहुत तरह के मतलब लिखने के स्टाइल, आपको जो भी अच्छा लगे आप यहाँ पर टाइप कर सकते हैं। अब जैसे मैं यहाँ लिख देता हूँ सब्सक्राइब, अब मैंने लिख दिया सब्सक्राइब लाइक, इस टाइप से लिख दिया। और यहाँ इसको एडिट करना है, कलर अलर चेंज करना है तो क्या करना पड़ेगा, इसमें जाओ एडिट में और यहाँ पर ये कलर में जाओ, कलर ये वाला, ये जो लाल हरे दिए है ना, इसे दबाओ और फिर यहाँ देख लो कौन से स्टाइल में क्या लिखना है, ये लिखना है, ये लिखना है, ये लिखना है, जो भी अच्छा लगे लिख दो, ठीक है। फिर यहाँ सही का निशान ये जो है ना, ये सही का निशान लगा दो और उसके बाद ये हमारा लिख गया। तो हमें जो भी लिखना है वो टेक्स्ट लगा सकते हैं। इसके अलावा क्या है, यहाँ जहाँ पे जैसे आपने देखा बहुत सी फनी साउंड होती हैं या कुछ होती हैं वो लगाने के लिए, तो ये वी एन में एक अलग से फीचर मिलता है, जो ये है ना, देखिए ये रिंग का ऑप्शन जो आ रहा है, इसको आप टच करिए तो यहाँ तीन ऑप्शन आते हैं। एक आता है एक आता है ये वाला रिकॉर्ड का, एक आता है इफेक्ट का, एक आता है म्यूज़िक का। तो म्यूज़िक दबाएंगे तो आपको कोई जैसे पीछे बैकग्राउंड म्यूज़िक वगैरह लगाना है तो वो लगा सकते हैं। जैसे आपको कोई आपने गैलरी में सेव कर रखा हो अपने पास, तो यहाँ पे मैंने वैसे ये यूट्यूब की लाइब्रेरी से बहुत सारे रख रखे हैं। इसके अलावा एक बहुत बढ़िया चीज़ ये भी है, इसी को क्लिक करेंगे ये इफेक्ट। ये इफेक्ट कितनी तरह के हैं, आपने बहुत से लाफिंग या कार्टून टाइप के सुने होंगे। ये देख रहे हैं, ये सारे वीएन में मिलते हैं ऑटोमेटिक। जो भी यूज़ करना है उसे यूज़ कर लें। इसमें बहुत सारे फ़नी या उस टाइप के होते हैं, जैसे ये फ़नी है, ये बहुत सुना होगा आपने, तो इसे यूज़ करना है, ये कर लिया। अब इसमें आपको दिमाग ये लगाना है, ये स्टोन कहाँ पर सूटेबल होगी, लगानी कहाँ है, तो वो आपकी जो इसमें वार्तालाप चल रहा है उसके हिसाब से जहाँ सूटेबल लगती है वहाँ आप इसे लगा दो।
काहे के भजिए बनाए?
तो ये लगाने के बाद एक चीज़ और फीचर होता है, आप चाहें किसी जगह पे हाईलाइट करना है आपको, जैसे देखते हैं बड़ा होके चेहरा आया या आधा पार्ट बड़ा हो गया, तो आपने यहाँ क्लिक किया इस टाइप से, और ये जो पार्ट है आपने इसको क्लिक किया, ये देखिए ब्लू येलो हो गया। उसके बाद इसको ऐसे खींचिए, ऐसे सेट कर लीजिए, तो क्या होगा, छोटा चल रहा होगा इतने पार्ट में एकदम से बड़ा हो जाएगा।
काहे के भजिए बनाए? गोभी है नहीं।
देखा, बड़े से छोटा हो गया, यहाँ पर बड़ा था, यहाँ से देखिए छोटा हो गया, ये देखिए। तो इस टाइप के इफेक्ट भी दिए जाते हैं। इसके अलावा इसमें क्या होता है, एक ये नीचे फिल्टर होता है, आप जिस पार्ट में ये फिल्टर यूज़ करना चाहते हैं, यहाँ पे ये फिल्टर को क्लिक करिए, यहाँ बहुत तरह के फिल्टर हैं, इवन ब्लैक एंड वाइट भी हो जाएगा, जैसा चाहिए वैसा हो जाएगा। बहुत तरह के ज़बरदस्त फिल्टर हैं। कई बार होता है ना गुस्से में किसी को दिखाते हैं तो ब्लैक एंड वाइट कर देते हैं, कलर उड़ जाता है, तो उस टाइप से बहुत सारे यहाँ पर फीचर हैं। अब बैकग्राउंड ही हमारी चेंज हो गई, ओरिजिनल थी मतलब ये, और हो गई इस टाइप की। तो इस टाइप के ये बहुत सारे फीचर मिल जाएंगे आपको। तो ये भी बड़े मज़ेदार चीज़ें हैं। इसके अलावा ये ट्रिम, ट्रिम का ये है मीनिंग कि आपने ट्रिम दबाया, अब ये पूरा कितना पार्ट ट्रिम करना है, जो काम हम वहाँ से कर रहे थे ना उससे वो काम यहाँ से कर सकते हैं। तो चलो ये तो मुझे करना नहीं है। और क्या होता है, ये डिलीट है, ये स्पीड है। मान लो आपने बहुत धीरे बोला है, ये क्या होता है, स्पीड का ये है, धीरे बोला है तो इसमें दो फीचर होते हैं स्पीड के।
काहे के भजिए बनाए?
अगर आपको वॉइस भी चाहिए स्पीड में तो क्या ये जो रेगुलर लिखा है ना, ये जो लिखा हुआ है रेगुलर, यहाँ पर क्लिक कर दें तो यहाँ पर देखिए ऑप्शन आता है। अब देखो जल्दी बोलने लगे, तो इसमें ये आप फोर एक्स एट एक्स तक होता है। तो आवाज़ चाहिए तो यहाँ से कर सकते हैं, और यदि आपको आवाज़ नहीं चाहिए तो स्पीड का एक और फीचर होता है ये वाला, कर्व में ऊपर नीचे करके जैसी आपको बढ़ानी है, लेकिन इसमें आवाज़ बंद हो जाएगी, राइट। कुछ भी आपने अगर गलत कर दिया, वापस आना है तो ये जो है मतलब अंडू का बटन, इसे क्लिक करके आप वापस आ सकते हैं। जैसे जो मैंने स्पीड बढ़ाई थी, अब स्पीड कम हो गई, ठीक है। तो ये आपको काम की मोटी मोटी चीज़ें बता दी, और बाकी आप वीडियो को रोटेट कराना है रोटेट भी करा सकते हैं। यहाँ तो ज़रूरत नहीं है मुझे, जैसे ये जो नीचे है इसे यदि मैं क्लिक करूँगा ये बटन को, तो क्या होगा, ये वीडियो रोटेट हो जाएगी। ये देखिए अब ऐसा हो गया, अब किया ये उल्टा हो गया, अब किया ये ऐसा हो गया, फिर किया सीधा हो गया। इसके अलावा एक चीज़ और होती है मिरर, मतलब फीचर बहुत सारे जब आप करेंगे तो आपको समझ में आ जाएंगे। ये मिरर दबाएंगे तो देखिए बिल्कुल चेंज हो गया, जो मतलब मिरर इमेज हो गई। तो ये भी इस टाइप से भी कई सारे इफेक्ट देके बड़ा मज़ेदार तरह से आप बना सकते हैं। और यहाँ पे साउंड इफेक्ट का बहुत बड़ा रोल है।
और बाकी आप ये देख सकते हैं बैकग्राउंड वगैरह लगानी है तो यहाँ तो ज़रूरत है नहीं। और ऑटो कैप्शन को ऑन कर देंगे ये वाला, तो जो भी बोल रहे हैं वो लिख कर आ जाएगा। तो आप अगर कमेंट करेंगे बोलेंगे तो मैं इसका एक पूरा complete ट्यूटोरियल बता बना दूंगा कि vn app से क्या क्या कैसे करते हैं, मतलब क्या क्या चीज़ें कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स कुल मिला के मतलब इतना करने के बाद हमें क्या करना है, इसको करना है एक्सपोर्ट। तो एक्सपोर्ट यहाँ से करते हैं, ये सॉरी ये जो ब्लू बटन है उससे पहले एक चीज़ और जान लें, ये जो ओरिजिनल लिखा है ये होता है हमारे फॉर्मेट के लिए। ये तो मैंने खैर पोर्ट्रेट मोड में ही किया है तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है। बाकी यहाँ ये देखिए अगर ओरिजिनल हमारा पोर्ट्रेट है नाइन इंटू सिक्सटीन शॉर्ट के लिए होता है उसमें भी यही रहेगा, क्योंकि मैंने ऑलरेडी उसी मोड में किया है तो इसमें कुछ भी चेंज नहीं होगा। इंस्टाग्राम के लिए करना है, ये देखिए इतने मोड हैं। अगर nine into sixteen YouTube short के लिए, वन इंटू वन इंस्टाग्राम के लिए, sixteen into nine YouTube long video के लिए, और ये फोर इंटू फाइव भी इंस्टाग्राम के लिए। तो इस टाइप से ये कई सारे फॉर्मेट हमें मिलते हैं। ये देखिए और भी हैं, तो हमें जो यूज़ करना है अभी तो हमारा ओरिजिनल से ही काम हो जाएगा, फिर भी आप कहें तो नाइन इंटू सिक्सटीन कर देते हैं। उसके बाद हमें करना है इसे एक्सपोर्ट। एक्सपोर्ट के लिए ये जो हमारा बटन है ना ब्लू वाला, इसको हम करेंगे क्लिक और देखिए वीडियो एक्सपोर्ट होना स्टार्ट हो गया। तो ये इसमें हमें बिटरेट वगैरह कुछ भी नहीं छेड़ना है। जैसे मैं दोबारा दिखाता हूँ, ये एक्सपोर्ट किया तो ये जितनी चीज़ें आ रही हैं ना जो ऑटो पड़ी हैं, रिजोल्यूशन दस सौ अस्सी P, F P S thirty, thirty standard होता है, और ये एवरेज बिटरेट ये भी जो पड़ा हुआ ना वन एम बी पी एस, इनको कुछ भी नहीं छेड़ना है क्योंकि ये ऑटोमेटिक काफ़ी सही होती हैं। तो इसे भाई हमें कुछ नहीं छेड़ना है, इसे सीधा करना है, सिर्फ हमें करना है इसको एक्सपोर्ट। ये जो एक्सपोर्ट का आ रहा है ये लिख के भी आ रहा है eighty eight point seven seven M B, तो इसे हमें एक्सपोर्ट को कर देना है क्लिक। इसे क्लिक करने के बाद अब देखिए हमारा वीडियो एक्सपोर्ट होना स्टार्ट हो गया है। देखिए वीडियो एक्सपोर्ट हो चुका है। अब आपको यहाँ फेसबुक, इंस्टाग्राम, यूट्यूब पे डायरेक्ट यहाँ से भी अपलोड कर सकते हैं। वैसे मैं आपको पर्सनल सजेशन दूंगा, आप यहाँ से ना करें, इसको डन कर दें यहाँ से। इतना होने के बाद ये जो डन है ये डन कर दें। डन करते ही आपका ये वीडियो गैलरी में सेव हो जाएगा और आप यहाँ पर अपने फ़ोटोज़ में आएंगे तो आपको यहाँ पर ये दिख जाएगा। ये देखिए हमारा वीडियो यहाँ पर आ चुका है। देखिए तो जैसा ये चल रहा है, अब ये वीडियो आपको देखने को मिलेगा मेरे दूसरे चैनल पर। तो गाइज़ अभी जो हमने वीडियो बनाया और vn app पर उसको एडिट करके आपको दिखाया, मतलब शूट करने से लेकर एडिट करने तक पूरी आपको इन्फॉर्मेशन दी। तो ये वीडियो आपको शॉर्ट मेरा देखने को मिलेगा मेरे दूसरे चैनल पर जिसका नाम है Vishal Ji Ki Khoj व्लॉग। तो भाई मेरे प्यारे दोस्तों उसे भी कर लेना सब्सक्राइब, नोटिफिकेशन बेल को ऑल पर सेलेक्ट कर देना जिससे आपको उस चैनल के भी नोटिफिकेशन आते रहें। तो तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, जय श्री राम।